Hello students, welcome to our YouTube channel Let's Discuss. So आज जो है हम Worksheet नंबर 58 करेंगे। ये देखिए Worksheet नंबर 58, आज डेट क्या है, 4_Jan_2022। English की Worksheet है Class 10th और जो Worksheet है उसका टॉपिक है the necklace by गे गी डे मोपासा। सो ये जो जी यू वाई लिखा है बट इसको प्रोनाउंस करेंगे हम गी डे मोपासा। सो ये क्या है, राइटर है और ये कौन से राइटर हैं, फ्रेंच राइटर हैं। So first we will discuss the summary of the chapter the necklace. पहले हम इसकी समरी थोड़ा, अ, रीड करेंगे, उसके बाद हम इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। सो समरी हम जल्दी जल्दी कर लेंगे। सो जो ये राइटर हैं, इनका जो नाम है गी डे मोपासा, ये क्या है, फ्रेंच राइटर हैं। ये बोर्न हुए थे फिफ्थ अगस्त 1850, 1850 में ये बोर्न हुए थे और 1893 में इनकी, अ, ये इनकी डेथ हो गई थी। ये फ्रेंच राइटर हैं और इनको रिमेंबर किया जाता है as master of short story form. So ये जो चैप्टर है द नेकलेस, ये क्या है, एक फेमस नाइनटीन सेंचुरी जो ऑथर हैं उन्होंने लिखा है और ये क्या है, फिक्शनल शॉर्ट स्टोरी है about a pretty lady Matilda. So इसमें दो करेक्टर हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, Matilda and, uh, madam Forestier. So जो मैटिल्डा होती हैं, uh, वो किससे मैरी, uh, शादी करती हैं, वो एक उनके हस्बैंड होते हैं जो कि क्लर्क होते हैं। सो, जो बोथ मैटिल्डा है और उनके हस्बैंड हैं, they live a simple life. So जो मैटिल्डा है, she was very unhappy about her condition and always desire to be rich. So जो मैटिल्डा है उनका ड्रीम होता है कि वो अच्छे से रहें, एकदम लग्जरी लाइफ जिएं, बट वो अनहैप्पी थी, वो नाखुश थी। क्यों? क्योंकि जो उनके हस्बैंड थे वो क्लर्क थे, तो वो जो मैटिल्डा थी वो डिसअपॉइंट रहती थी, अनहैप्पी रहती थी हमेशा और अपनी सिचुएशन को देख के, फाइनेंशियल कंडीशन को देख के दुखी हो जाती थी। एक दिन क्या हुआ, वन फाइन डे जो, अ, मैडम लोइजियल के जो हस्बैंड हैं वो उनके लिए, जो मैटिल्डा हैं उनके जो हस्बैंड है वो एक इनविटेशन कार्ड लेके आते हैं किसी पार्टी के लिए, ball grand party at minister's residence. So वो ही expected his wife to be excited upon seeing the invitation letter. So जो उनके हस्बैंड होते हैं उनको एक्सपेक्टेशन, उनको उम्मीद होती है कि मेरी जो वाइफ है मैटिल्डा वो खुश होगी जान के कि मिनिस्टर्स के यहाँ से क्या आया है, इनविटेशन कार्ड आया है पार्टी के लिए। बट जो मैटिल्डा है वो उदास हो जाती हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास ड्रेस नहीं होती, ना ही ज्वेलरी होती है, क्योंकि वो सोचते हैं कि इतना बड़ा, इतनी ग्रैंड पार्टी है, इतनी बड़ी पार्टी है, उसके लिए प्रिटी ड्रेसेस, लग्जरी ड्रेसेस चाहिए उनको। So she wanted to look beautiful and well groomed at the party such that everyone should admire her. उनकी ख्वाहिश थी कि वो सबसे सुंदर दिखें, बहुत ही अमीर दिखें और, और उनके पास ये सब खरीदने के लिए पैसे नहीं थे। और वो अपने हस्बैंड को बोलती हैं कि मुझे ब्यूटीफुल ड्रेस चाहिए और ज्वेलरी चाहिए। सो जो उनके हस्बैंड है, जिन्होंने पूरा अपने जो पैसे हैं, अपनी जॉब से, अपनी नौकरी से जो पैसे बचाए थे, वो जो कि उनको, अ, राइफल ख़रीदनी थी, वो मैटिल्डा को वो दे देते हैं वो पैसे। Soon the week of grand party approach, Matilda seem to be anxious again. So वो हफ्ता, जिस हफ्ते के दिन पार्टी थी, वो पास आ जाता है, बट जो मैटिल्डा हैं वो अभी भी उदास होती हैं। क्यों? Because she didn't have any matching jewellery. उनके पास ज्वेलरी नहीं होती है। सो, उनके हस्बैंड क्या सजेस्ट करते हैं कि जो तुम्हारी फ्रेंड है, जो मैंने सबसे पहले दो करेक्टर बताया जो कि इसमें सबसे इम्पोर्टेंट है, एक तो मैटिल्डा है जो कि क्लर्क से शादी कर लेती हैं और एक होती है उनकी फ्रेंड जीन फोरेस्टियर। सो उनके हस्बैंड सजेस्ट करते हैं कि जो तुम्हारी फ्रेंड है फोरेस्टियर, उनसे तुम नेकलेस बोरो कर लो कुछ टाइम के लिए पहनने के लिए। सो जो मैटिल्डा हैं वो अपनी फ्रेंड से नेकलेस ले लेती हैं, वो सबसे, वो उनके सामने सारे नेकलेसेस रख देती हैं और वो डायमंड वाला नेकलेस चूज़ करती हैं। सो मैटिल्डा जो है, जब वो और उन, अपने हस्बैंड के साथ जब पार्टी में जाती हैं, सब उनको मैटिल्डा को प्रेस करते हैं कि आप बहुत अच्छे लग रहे हो, and she was very happy. So आते समय दोनों नोटिस करते हैं, सबसे पहले मैटिल्डा नोटिस करती है कि उनका जो नेकलेस है वो मिसिंग है। सो वो उसी रास्ते वापस जाते हैं चेक करने के लिए कि उनका नेकलेस कहाँ है। Soon after he approach the police. So जो मैटिल्डा के हस्बैंड हैं वो भी पुलिस थाने, पुलिस थाने जाते हैं और एक एडवर्टीज़मेंट, एक एडवर्टीज़मेंट छपवाते हैं न्यूज़पेपर में कि जि-, जिसको भी ये नेकलेस मिलेगा उसको रिवॉर्ड मिलेगा। But all went in vain. With no option left, Matilda's husband asked her to write a letter to Madame Forestier and mention that the clasp had broken and she would return it once repaired. So जो उनके हस्बैंड है मैटिल्डा को सजेस्ट करते हैं कि जाओ तुम अपनी जो दोस्त है जिससे तुमने नेकलेस लिया है उसको इन्फॉर्म करो, उसको बोलो कि जो नेकलेस है वो रिपेयर के लिए दिया है, इसलिए उसको वापस लौटाने में समय लगेगा। In the meantime, they had successfully found a replica of the necklace and decided to replace it with the old one. So वो मार्केट में जाते हैं कि जो नेकलेस है उसी के जैसा हूबहू उनको मार्केट में दिख जाता है और वो सोचते हैं कि हम जो नेकलेस गुम हो गया है उसकी जगह हम ये दे दें खरीद कर।
बट जो नेकलेस होता है वो उसकी कीमत बहुत ही ज़्यादा होती है, बहुत ही एक्सपेंसिव होती है, thirty six thousand francs. Matilda father in law had left eighteen thousand francs for his son. So जो मैटिल्डा के जो ससुर होते हैं वो उनके लिए बहुत सारे पैसे छोड़ के जाते हैं, कितने? एटीन थाउजेंड फ्रांस, बट उनको चाहिए कितने? थर्टी सिक्स। सो वो डिसाइड करते हैं कि वो बाकी के पैसे कहाँ से बोरो करेंगे। वो डिसाइड करते हैं कि वो बाकी के पैसे बोरो करके और वो एक्सपेंसिव नेकलेस ख़रीद कर उसकी फ्रेंड को दे देंगे, फोरेस्टियर को। सो वो नेकलेस ले लेते हैं और सारे पैसे और उनका मतलब कि पैसे सबसे लेके नेकलेस परचेज़ करते हैं और जो मैटिल्डा है वो नेकलेस अपनी जो दोस्त है उनकी मैडम फोरेस्टियर को दे देती हैं। सो, अगले साल क्या होता है, कुछ ही साल बाद, in the next few years their condition worsened as their lives took a drastic turn due to the huge loan. So जो उनकी लाइफ है वो एकदम ख़राब हो जाती है। क्यों? क्योंकि वो उन, उन्होंने पैसे उधार लेते हैं वो, और वो चुकाने के लिए उनकी जो लिविंग कंडीशन है, उनका जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो और भी ज़्यादा गिर जाता है। They move to a smaller place to live in and Matilda did all the household by herself, household work by herself. So क्या होता है कि वो छोटे घर में शिफ्ट हो जाते हैं और पहले उनके घर मेड थे, सर्वेंट थे, बट अभी मैटिल्डा को सारा काम खुद ही करना पड़ता है। और उनके जो हस्बैंड हैं, he worked odd hours in multiple jobs to repay the loan, और वो काफ़ी सारी जॉब्स कर रहे हैं ताकि वो जो लोन उन्होंने लिया है नेकलेस खरीदने के खरीदने के लिए जो उन्होंने लोन लिया था उस कर्ज को चुकाने के लिए जो मैटिल्डा के हस्बैंड हैं वो काफ़ी सारी जॉब करते हैं। दस साल गुजर जाते हैं और जो मैटिल्डा की अपीयरेंस है वो चेंज हो जाती है, वो बूढ़ी लगने लगती हैं। सो, एक दिन उनको फोरेस्टियर मिलती हैं और वो पहचान नहीं पाती अपनी दोस्त मैटिल्डा को। सो, मैटिल्डा बोलती हैं कि तुम ही, तुम्हारी वजह से ही मेरी ये हालत हुई है। सो मैटिल जो फोरेस्टियर हैं वो हैरान हो जाती हैं, वो कारण पूछती हैं तो मैटिल्डा सारी बात बता देती हैं कि वो जो नेकलेस था वो गुम हो गया था, तो उ, उ, उसको परचेज़ करने के लिए हमने लोन लिया और अपनी सारी कमाई लगा दी जीवन भर की, और मेरी ये अब दशा हो गई है। सो, जो फोरेस्टियर हैं वो बहुत ही ज़्यादा, she was very much shunned and told her that the necklace that she gave her for the ball party was a fake necklace. So वो फोरेस्टियर बोलते हैं कि जो नेकलेस मैंने तुम्हें दिया था वो रियल नहीं था, वो फेक था, आर्टिफिशियल था, और that was worth not more than five hundred francs, और जिसकी कीमत सिर्फ फाइव हंड्रेड फ्रांस थी, फ्रांस थी। सो इन, इसका कंक्लूजन क्या हुआ?
जो चैप्टर जो नेकलेस है वो क्या कंक्लूड करता है कि one should be content and satisfied with their belongings and not crave for expensive items that are not within their economical capabilities. कि हमें उन चीज़ों की इच्छा नहीं करनी चाहिए जो भी मटेरियल थिंग्स हैं जो जिसको हम ख़रीद ही नहीं सकते, जो हमारी एकदम, अ, हमारा जैसे जो लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड है उसी के दायरे के अंदर अंदर हमें रहना चाहिए, अ, और जितनी हमारी कैपेबिलिटी है उतना ही हमें खर्च करना चाहिए, ना कि ज़्यादा की ख्वाहिश नहीं करनी चाहिए। जितना हमारे पास पैसा है, पैसा जितना भी है सेव करना चाहिए थोड़ा बहुत आगे फ्यूचर के लिए, और उससे ज़्यादा नहीं खरीदना चाहिए। Extreme desire for lavish item leads to unhappiness. अगर हम ज़्यादा डिज़ायर करेंगे लेविश आइटम्स की, ज्वेलरी की, उससे क्या होगा, हमारा पीस ऑफ माइंड ख़राब होगा। हमारी इच्छा, क्योंकि इंसान, इंसानों का कैसा बिहेवियर है कि उनकी जो इच्छाएँ हैं वो कभी ख़त्म ही नहीं होती। सो हमें कंटेंट रहना चाहिए। सो जो ये राइटर हैं वो यही मैसेज देना चाहते हैं, और राइटर का नाम क्या है, Guy de Maupassant. So next we will discuss the first question, what did Matilda not like to visit, visit her rich friend. So इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है ये रहा, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। What did Matilda not like to visit her rich friend, why did, जो मैटिल्डा थी वो अपने जो उनकी फ्रेंड थी मैडम फोरेस्टियर, उनको वो विजिट करना पसंद क्यों नहीं करती थी। Matilda was married to a middle class man. She did not have the luxuries of life like she imagined herself to be born for. She believed that she deserved better. Her friend was rich and she did not like visiting her friend because it reminded her of all the things she didn't have in life. वो इसलिए वो अपनी फ्रेंड के घर जाना पसंद नहीं करती थी क्योंकि वो अच्छे से रह रही थी, वो अमीर थे, she was rich, और उसको ये याद दिलाता था कि she didn't have in life, कि उनके पास क्या-क्या नहीं है, जो भी मटेरियल थिंग्स उनकी दोस्त के पास है, इसलिए she didn't like to visit her rich friend. और उनकी वो रिच फ्रेंड का नाम क्या है, madam Forestier. Next question is, what did Matilda's husband save the money for? Why did he then part with his savings? So Matilda के हस्बैंड ने किसके लिए पैसे सेव किए थे और बाद में वो पैसे किसको दे देते हैं? Matilda's husband had saved a good amount of money to buy a gun for him. उन्होंने पैसे सेव किए थे ताकि वो अपने लिए गन खरीद सकें। But when his wife refuse to attend the party without a new dress and he had to give up buying the gun, he used the saved 400 francs to buy her costume saved. और जो उन्होंने अपनी गन के लिए पैसे खरीदे थे वो अपनी वाइफ मैटिल्डा को दे देते हैं ताकि वो एक नई ड्रेस ले सके पार्टी के लिए।
Third question, what did Madame Forestier tell Matilda about the reality of her necklace? जो मैडम फोरेस्टियर है वो नेकलेस के बारे में क्या बताती हैं? After having lost After having lost the borrowed necklace, Matilda replaced it with a diamond necklace bought for 36,000 francs, but Madame Forestier told her that her necklace was a false, false costing about 500 francs. Next is fourth, how could Matilda have avoided her ruin, what caused it? So जो मैटिल्डा है उनके साथ जो भी हुआ वो कैसे उससे बच सकती थी, अवॉइड कर सकती थी और इसका रीज़न क्या था? She felt that she was born for all the delicacies and luxuries. She disliked her circumstances. She could have avoided the ruin by being content with what she had. So वो कैसे अवॉइड कर सकती थी ये सारी चीज़ें जो भी उनके साथ लाइफ में हुआ और जो भी उनकी जो कंडीशन हुई दस साल तक और वो छोटे घर में चली गई, वो कैसे अवॉइड कर सकती थी? बाय बीइंग कंटेंट। वो जैसे भी उनकी कंडीशन है फाइनेंशियल, वो मिडिल क्लास फैमिली से है, तो वो ज़्यादा का नहीं, नहीं सोच के जो भी उनके पास है उससे वो संतुष्ट रहती कि जो भी है अच्छा है मेरे पास। सो, ये सोच के वो सारी जो भी उनके साथ ट्रेजेडी हुई वो अवॉइड कर सकती थी। नेक्स्ट है answer the question given below in seventy to eighty words में आपको ये क्वेश्चन आंसर्स आंसर करने हैं। Fifth question is our inability to accept our circumstances may lead to an unhappy life. Explain with reference to the story The Necklace. So जो हमारी इनएबिलिटी है, जो हम एक्सेप्ट नहीं कर पाते, जो भी हमारे हालात होते हैं, इसकी वजह से हम अनहैप्पी लाइफ जीते हैं। आपको रेफरेंस दे के नेकलेस में ये आंसर लिखना है। सो, इसका आंसर है we fail to recognise the situation in which we are placed but rather keep on grumbling. We became frustrated and want our life to be different. So हम संतुष्ट नहीं रहते हैं, हमारे पास चाहे कुछ भी हो। हम छोटे होते हैं तब हम सोचते हैं कि हमें ये खिलौना चाहिए, फिर बड़े हो जाते हैं हम सोचते हैं हमें ये चाहिए, टॉफ़ी चाहिए, फिर बड़ी गाड़ी चाहिए टॉय वाली, फिर फिर बोलते हैं थोड़ा बड़ा होके कि साइकिल चाहिए, फिर टेंथ में हो जाएँगे फिर सोचेंगे कि स्कूटी ले लें, बाइक ले लें, गाड़ी ले लें, है ना। सो हमारी जो डिमांड्स हैं वो इंक्रीज़ होती ही रहती हैं, बट हमें क्या करना चाहिए, जो भी हमारे पास है उससे संतुष्ट रहना चाहिए। So we became frustrated and want our life to be different. हम हमेशा सोचते हैं कि हमारे काश ऐसा होता, काश वो होता तो कितना अच्छा होता, काश अगर मेरे पास बाइक होती तो कितना अच्छा होता। बट ये जो, जो ह्यूमन बिहेवियर है वो यही है कि ये इस, ये कभी संतुष्ट ही नहीं होता। जो हमारी डिमांड्स हैं, जो हमारे डिज़ायर्स हैं वो बढ़ते ही रहते हैं। सो जो भी हमारे पास है उसको लेके हमें खुश रहना चाहिए, फ्रस्ट्रेट नहीं रहना चाहिए, क्योंकि अगर हम ज़्यादा डिज़ायर करेंगे तो हम फ्रस्ट्रेशन ही होगा लाइफ में।
So we should accept the life as it come to us. So जैसी भी लाइफ है उसको एज इट इज़ एक्सेप्ट करना चाहिए। Should not keep on cribbling about unhappy circumstances. जो हमारे पास नहीं है उसको लेके दुख, दुखी नहीं होना चाहिए। As we read the story The Necklace, we find that Matilda is not at all happy with her husband. So हमने स्टोरी में देखा कि जो मैटिल्डा के हस्बैंड हैं उनको बहुत प्यार करते हैं और वो अच्छे से रह रहे हैं, मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, सब कुछ है उनके पास, खाना सही खाते हैं सब, बट उन जो मैटिल्डा हैं उनका, उनकी डिमांड बहुत ज़्यादा होती है अपनी लाइफ से और उसकी वजह से क्या होता है वो फ्रस्ट्रेटेड रहती हैं, अनहैप्पी रहती हैं और, और उस चीज़ की वजह से, उनके डिज़ायर की वजह से उनकी जो सिचुएशन है, कंडीशन है, वो और भी ज़्यादा ख़राब हो जाती है। It is this frustration of hers which puts her in a fix and spoils rest of her life. She does not work for solution but rather complicates the situation for her. उन्होंने जो वो ठीक कर सकती थी वो नहीं कर पाई, बल्कि उन्होंने और उल्टा अपनी लाइफ ख़राब कर ली। Next question is, what changes came in the lifestyle of Matilda after she had lost the necklace? So necklace गुम हो जाने के बाद उनकी लाइफ में क्या-क्या चेंज आया? So after the loss of the necklace, Matilda had to sacrifice all her comforts and even all her needs to get money to buy a new necklace and give it to her friend. So necklace खोने के बाद मैटिल्डा के पास जो पहले कंफर्ट था वो भी उन्होंने सारा खो दिया। Even all her needs to get money to buy a new necklace and give it to her friend because of overwork, क्योंकि उन्हें अब ज़्यादा काम करना पड़ रहा था, उनको टेंशन हो गई थी, and lack of care. She became a physically wreck. Happiness of one night changed her whole life and ways and style. So एक दिन की खुशी के लिए, सो वो सिर्फ एक पार्टी में जाने के लिए इतना बर्डन ले रही थी कि मुझे सबसे अच्छा दिखना चाहिए, मुझे महंगी ड्रेस चाहिए, महंगा नेकलेस चाहिए। सिर्फ एक दिन की खुशी के लिए उन्होंने अपनी पूरी लाइफ ख़राब कर दी। सो कभी भी ऐसा डिसीज़न नहीं लेना चाहिए और लॉन्ग टर्म का सोचना चाहिए। सो ये जो चैप्टर है वो आपका फिनिश हो चुका है। होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करिएगा। ओके, थैंक यू।